बैंक ऑफ इंडिया के बाद दोस्तों अब idbi bank आपके लिए 600 वैकेंसीज लेके आया है असिस्टेंट मैनेजर की। तो दोस्तों इसके लिए क्या eligibility क्राइटेरिया रहेगा, क्या है नोटिफिकेशन में खास पॉइंट्स। नमस्कार दोस्तों, Khushboo class में एक बार फिर से आपका स्वागत है। I am Arun, working as an officer in public sector bank from last three years. तो दोस्तों idbi bank आपके लिए 600 वैकेंसीज लेके आया है। तो यानी आपके लिए जो भी इसके लिए अप्लाई करना चाहता है इस नोटिफिकेशन सुनने के बाद कि इसमें क्या जरूरी पॉइंट्स हैं, उस उन्होंने उनके लिए जो जरूरी डेट्स है वो 17 से शुरू हो गई हैं। 17 फेब से अप्लाई होना शुरू हो गया है और जो लास्ट डेट है दोस्तों वो 28 फेब रहेगी। जिन्होंने अप्लाई करना है वो इसके बीच में जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। अब हम जानेंगे कि वैकेंसीज 600 हैं, उसकी बाइफर्केशन इन्होंने किस हिसाब से की है। तो आपकी स्क्रीन पे अब फ्लैश हो रहा है 600 जो वैकेंसीज हैं उसमें से 244 जो है वो अनरिजर्व के लिए हैं, 190 एससी के लिए, 17 एसटी के लिए, ओबीसी के लिए 89, ईडब्ल्यूएस के लिए 60, विजुअली इंपेयर्ड के लिए 8, हियरिंग इंपेयर्ड के लिए भी 8, ऑर्थोपेडिकली चैलेंज के लिए भी 8 एंड जो मल्टीपल डिसेबिलिटीज में है उनके लिए भी जो है वो 8 वैकेंसी इन्होंने रखी हैं एज अ रिजर्वेशन। उसके बाद दोस्तों हम बात करेंगे कि कौन-कौन इसमें एलिजिबल है, क्या-क्या एजुकेशन qualification और क्या एक्सपीरियंस वगैरह रहेगा। तो दोस्तों ग्रेजुएशन, आपके पास ग्रेजुएशन होनी चाहिए। एजुकेशन qualification के नजरिए से बात करें, जो ग्रेजुएशन है वो किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से हो सकता है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से जो रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी है। स्ट्रीम कोई भी हो ये मैटर नहीं करता, सिर्फ आपके पास जो है ग्रेजुएशन होना चाहिए। जो आपकी एज है दोस्तों मिनिमम 21 होनी चाहिए, मैक्सिमम 30 वाला एलिजिबल है। वही जो नॉर्मल टेस्ट में होता है S C S T P W D के लिए थोड़ी बहुत एज रिलैक्सेशन होती है, 5 ईयर्स एंड 10 ईयर्स पीडब्ल्यूडी के लिए, वो इसमें भी है। तो वो सबको पता है, उसके बारे में हम खास चर्चा करके टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। इसमें जो एक अलग से इन्होंने क्लोज दोस्तों एंटर कर दिया है वो क्या है कि इन्होंने 2 साल का एक्सपीरियंस मांग लिया है। 2 साल का एक्सपीरियंस मांग लिया है, यानी जो बच्चे बिल्कुल फ्रेशर हैं, अभी बैंकिंग सेक्टर में तैयारी कर रहे हैं ग्रेजुएशन के बाद, या तो फिर अभी किसी भी उन्होंने कहीं भी जॉब नहीं की है, बिल्कुल नए हैं जॉब के लिए, तो उनके लिए इस टेस्ट के जो द्वार हैं वो बिल्कुल बंद हो हो जाते हैं, क्योंकि उनके पास कोई एक्सपीरियंस नहीं होता है। अब इन्होंने एक्सपीरियंस तो मांग लिए 2 साल का, लेकिन एक्सपीरियंस में भी इन्होंने कुछ क्लोज डाल दिए हैं। इन्होंने जैसे अब आपकी स्क्रीन पे फ्लैश हो रहा है, मैंने येलो किया है स्पेशल इसको, कि मिनिमम आपके पास 2 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, जो कि किसी बैंकिंग सेक्टर में हो सकता है या तो फिर किसी इंश्योरेंस कंपनी में आपके पास एक्सपीरियंस हो सकता है। लेकिन वो एक्सपीरियंस भी आपके पास एज अ परमानेंट या फुल टाइम एम्प्लॉय होना चाहिए। अगर आप किसी भी इंश्योरेंस कंपनी या किसी बैंक के साथ टेम्परेरी बेसिस पे काम कर रहे हो, जैसे कि अभी बहुत सारे बच्चे बैंकिंग के साथ as a DSA direct selling agent जुड़ जाते हैं, या तो फिर इंश्योरेंस कंपनी के साथ part time as a agent काम करते हैं, तो उन्होंने के पास 2 साल का एक्सपीरियंस तो होता है, लेकिन वो इसमें काउंट नहीं होगा, क्योंकि वो पार्ट टाइम में आता है, वो फुल टाइम में नहीं कंसीडर किया जाता है। तो इसके लिए जिनके पास फुल टाइम एक्सपीरियंस है, यानी सपोज कीजिए मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, आप एचडीएफसी बैंक के साथ दो साल से जॉब कर रहे हैं तो आप इसमें एलिजिबल होगे। अगर आप किसी भी कोऑपरेटिव बैंक, जो कोऑपरेटिव बैंक्स होते हैं यानी शहरों में या छोटे गांव में कोऑपरेटिव बैंक्स के साथ काम कर रहे हो as a private employ, private भी वो रख लेते हैं थोड़े बहुत, तो वो आप इसमें एलिजिबल नहीं माने जाएंगे। इसके लिए आपके पास जो तो बड़े बैंक्स हैं, शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक्स या इंश्योरेंस कंपनी है, रेगुलर एम्प्लॉय हो सिर्फ तो ही आप इसमें हैं एलिजिबल हो सकते हैं। तो दोस्तों जिनके पास एक्सपीरियंस नहीं है उनके लिए एक बुरी खबर मानी जाएगी, क्योंकि बच्चों के लिए अपॉर्चुनिटी आई थी लेकिन इन्होंने दो साल का वर्क एक्सपीरियंस पहली बार डाल के उनके लिए अपॉर्चुनिटी छीन ली है। तो ये IDBI की तरफ से एक बहुत ही गलत स्टेप लिया गया है, ये हम मान सकते हैं। लेकिन जो बच्चे एलिजिबल है हम उनके लिए आगे बढ़ते हैं, उनके लिए हम डिस्कस करेंगे कि एग्जाम पैटर्न दोस्तों क्या रहेगा। जो एग्जाम है दोस्तों इसके लिए सिंपल एक एग्जाम होगा, जैसे आईबीपीएस एसबीआई का मेंस होता है। इसमें आपको चार सेक्शंस आएंगे जिसमें टोटल 200 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, जिसमें reasoning, DI, quantitative aptitude, English और जनरल अवेयरनेस या इकोनॉमी रहेगी। जनरल अवेयरनेस या बैंकिंग के कंसेप्ट्स के लिए मैं भी अपने चैनल पे वीडियो अपलोड करता हूं। Current affairs हम वीकली डालते हैं और मंथली भी डालते हैं, हम अपने चैनल पे नीचे देख सकते हो। और जो <clears throat> बैंकिंग अवेयरनेस है, स्टैटिक कंसेप्ट्स हैं, वो भी मैंने अपने चैनल पे डाल दिए हैं दोस्तों, आप वो भी देख सकते हो। टोटल आपका जो एग्जाम है वो 200 मार्क्स का रहेगा, जिसके लिए आपको दो दो सौ क्वेश्चंस के लिए दो घंटे दिए जाएंगे। इसमें वही रहेगा दोस्तों, नेगेटिव मार्किंग जैसे होती है, usually one question one mark रहेगा, जिसकी जिसने एक क्वेश्चन गलत कर दिया उसको पॉइंट टू फाइव मार्क्स यानी one fourth of the question marking जो है उसकी जो है पेनल्टी आएगी। तो दोस्तों आप इसमें जो मेन पॉइंट है कि फीस क्या रहेगी वो भी डिस्कस कर लेते हैं हम। जो इसमें फीस रहेगी वो जैसे यूजली टेस्ट में होती है अलग अलग कैटेगरीज के लिए 200 रहेगी एस सी एस टी या पीडब्ल्यू डी के लिए, दो दो सौ रुपया उनको देना है जो S C S T P W D category से आते हैं, और हजार रुपये देना है जो OBC general and EWS category से आते हैं। तो इस हिसाब से दोस्तों मैंने अब जो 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 जरूरी पॉइंट्स है वो डिस्कस कर लिए हैं, आपको अलग से नोटिफिकेशन गो थ्रू करने की जरूरत नहीं है। तो मेरे हिसाब से दोस्तों जिनके पास एक्सपीरियंस नहीं है वो तो इस जॉब से बाहर हो ही चुके हैं। अब करंट अपॉर्चुनिटीज इस साल के लास्ट पे यानी अगस्त सितंबर में आएंगी, जो कि एसबीआई या आईबीपीएस होंगी। अभी करंटली बैंक ऑफ इंडिया का पोर्टल भी खुला है, जिसका नोटिफिकेशन या मैंने आ, कैसे अप्लाई करना है वो वीडियो बना दिया है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो दोस्तों मेरे हिसाब से आपको उसके लिए जाना चाहिए, क्योंकि IDBI से, क्योंकि एक तो IDBI प्राइवेट सेक्टर हो गया, क्योंकि इसका स्टेक जो है वो एलआईसी ने खरीद लिया है। इसके तहत जो बैंक ऑफ इंडिया प्रॉपर तरीके से प्राइवेट है, हाँ उसमें कोर्स है लेकिन वो बेहतर रहेगा इससे। तो मेरे हिसाब से जिसके पास जॉब नहीं है और उनके पास एक्सपीरियंस है, वो भी बैंक ऑफ इंडिया की तरफ ज़्यादा फोकस करे एज कंपेयर टू IDBI. हाँ, लेकिन एक अपॉर्चुनिटी है, जो जाना चाहते हैं इस जॉब के लिए वेल एंड गुड। अगर किसी को भी इस जॉब के लिए क्वेरी है वो नीचे कमेंट सेक्शन में मेरे से पूछ सकते हैं कि सर ऐसा आ, किसी भी तरह की क्वेरी है वो पूछ सकते हैं। और कृपया हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, हमारे चैनल को देखते रहिए। Thank you and bye bye.